नुकीली चीज़ें। तमाम नुकीली चीज़ों को छिपा देना चाहिए। जी हाँ, तमाम नुकीली चीज़ों को छिपा देना चाहिए। कांटों कीलों को वहीं दफन कर देना चाहिए जहाँ वे हैं। जो कुछ चुभता हो या चुभने वाला हो उसे तत्काल निकाल देना चाहिए। जो चीज़ें अपनी जगहों से बाहर निकली हुई हैं उन्हें समेटकर अपनी जगह कर देना चाहिए। फूलों को कांटों के बीच नहीं खिलना चाहिए। धारदार चीज़ें सिर्फ सब्जी और फल काटने के लिए होनी चाहिए। उन्हें उस स्त्री के हाथ में होना चाहिए जो एक छोटी सी जगह में धुएँ से घिरी हुई बुनियादी कामों में उलझी हुई है, या उस डॉक्टर के हाथ में होना चाहिए जो ऑपरेशन की मेज पर तन्मयता से झुका हुआ है, जो ऑपरेशन की मेज पर तन्मयता से झुका हुआ है। तलवारों, बंदूकों और पिस्तौलों पर पाबंदी लगा देनी चाहिए। तलवारों, पिस्तौलों और बंदूकों पर पाबंदी लगा देनी चाहिए। खिलौना निर्माताओं से कह दिया जाना चाहिए कि वे खिलौनों को पिस्तौल में न बदलें। प्रतिशोध, हिंसा, त्याग और ऐसे ही समानार्थी शब्द शब्दकोशों से हमेशा के लिए बाहर कर दिए जाने चाहिए। जैसा कि हिंदी का एक कवि असद जैदी कहता है, पसलियों में छुरे घोंपने वालों को उन्हें वापस खींचना चाहिए। पसलियों में छुरे घोंपने वालों को उन्हें वापस खींचना चाहिए और मरते हुए लोगों को वापस लाकर हत्यारों से कहा जाना चाहिए कि वह एक भी मनुष्य का मरना पूरी मनुष्यता की मृत्यु है, कि एक भी मनुष्य का मरना पूरी मनुष्यता की मृत्यु है। दुनिया को इस तरह होना चाहिए, दुनिया को इस तरह होना चाहिए जैसे एक चेक कवि लुडविक कुंडेरा पहली बार पहली बार माँ बनने जा रही एक स्त्री को देखकर कहता है कि पृथ्वी आश्चर्यजनक ढंग से गोल है, पृथ्वी आश्चर्यजनक ढंग से गोल है और अपने तमाम कांटों को झाड़ चुकी है। मंगलेश डबराल जी की ये खूबसूरत कविता मनुष्यता में हमारी आस्था को मजबूत बनाती है। आज के संकट के समय में जब हम खुद पर सवाल उठाने से नहीं झिझकते, आसपास शक के अनेकों दायरे और घेरे हैं, उस दौर में नुकीली चीज़ें अपने आसपास से हटाकर, अपनी सोच से हटाकर, अपने दृष्टिकोण से हटाकर, अपने विचारों से हटाकर हम खुद को एक कोमल एहसास के साथ मनुष्यता के सर्वश्रेष्ठ पायदान पर खड़े कर सकें। इसका प्रयास सभी ओर होना चाहिए। मंगलेश डबराल जी को मेरा नमस्कार। आप सभी लोगों का आभार। शुक्रिया।